स्वागत है आपका। इस प्लेलिस्ट में हम चैप्टर नंबर वन के एक्स्ट्रा क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे हैं। एनसीईआरटी क्वेश्चंस के लिए अलग प्लेलिस्ट है, एक्टिविटीज़ की एक्सप्लेनेशन और सैंपल पेपर्स के लिए भी अलग प्लेलिस्ट है। तो पिछली वीडियो में हमने जहाँ तक डिस्कस कर लिया था, अब उसके आगे कंटिन्यू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जिन क्वेश्चंस के नीचे भी एनईपी लिखा होगा ना, इसका मतलब वो एनसीईआरटी एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स हैं, जो एनसीईआरटी की एग्जाम्पलर वाली बुक है ना, उसमें से लिए गए हैं। और अब हम सारे एनसीईआरटी एग्जाम्पलर प्रॉब्लम्स को डिस्कस करेंगे सीरियल ऑर्डर में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following set of phenomena would show an increase on increasing the temperature. देखो, हमें क्वेश्चन में ना काफी सारे ऑप्शंस दे रखे हैं और हर ऑप्शंस के अंदर कुछ फिनोमिनन को मेंशन किया हुआ है। अब हमने वो वाली ऑप्शन सेलेक्ट करनी है जिसके अंदर जितने भी फिनोमिनन्स को मेंशन किया हुआ है ना, टेम्परेचर के इंक्रीज होने से उन सब की रेट इंक्रीज होना चाहिए। मतलब टेम्परेचर के इंक्रीज होने से उन सब की जो वर्किंग की स्पीड है ना, उसके अंदर इंक्रीज आना चाहिए। ऐसे ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो एक एक करके डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं। तो ऑप्शन ए के अंदर सबसे पहले लिखा हुआ है डिफ्यूजन, फिर इवेपोरेशन और उसके बाद कंप्रेशन ऑफ गैसेस। देखो, डिफ्यूजन का मतलब होता है एक तरह के पार्टिकल्स का दूसरी तरह के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स हो जाना। और जब टेम्परेचर को इंक्रीज किया जाता है ना, तो डिफ्यूजन की जो स्पीड है वो भी इंक्रीज हो जाती है। मतलब अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे तो एक तरह के पार्टिकल्स दूसरी तरह के पार्टिकल्स के अंदर ज़्यादा हाई स्पीड पर मिक्स होंगे। इसी वजह से जो गर्म खाने की खुशबू है ना, वो काफ़ी जल्दी हम तक पहुँच जाती थी, क्योंकि जब खाना गर्म होता है तो उस समय टेम्परेचर ज़्यादा होता है, तो फूड के पार्टिकल्स ज़्यादा स्पीड पे एयर के पार्टिकल्स में मिक्स होते हैं और पूरे घर में फैल जाते हैं। तो डिफ्यूजन तो ठीक है, टेम्परेचर के इंक्रीज होने से डिफ्यूजन की जो स्पीड है वो इंक्रीज होती है। सेकंड पॉइंट पे आते हैं। सेकंड अब लिखा हुआ है इवेपोरेशन। देखो, इवेपोरेशन से रिलेटेड आपको ना दो बातें याद रखनी है। पहली बात तो evaporation takes place at any temperature above zero degree Celsius. Evaporation takes place at any temperature above zero degree Celsius. देखो, जो वाटर है ना, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। तो अगर आप पानी को गर्म करके हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे पहुंचा दो तो वो लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन अगर थोड़ा सा पानी आपसे गिर जाता है ज़मीन पे, तो वहां पे तो टेम्परेचर हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है नहीं, लेकिन फिर भी थोड़ी देर के बाद जब आप आओगे तो देखोगे कि पानी वहां पे नहीं है, क्योंकि वो वाला जो वाटर है वो इवेपोरेट हो चुका होता है।
इवेपोरेशन का मतलब होता है बॉइलिंग पॉइंट से नीचे के, बॉइलिंग पॉइंट से नीचे के किसी भी टेम्परेचर पे लिक्विड का वेपर्स में या गैस के अंदर कन्वर्ट हो जाना। और evaporation takes place at any temperature above zero degree Celsius. Water के केस में जो वाटर है ना, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे अगर वाटर गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो हम बोलेंगे कि बॉइलिंग हो रही है। लेकिन हंड्रेड डिग्री सेल्सियस से नीचे के किसी टेम्परेचर पे अगर वाटर लिक्विड से गैस में कन्वर्ट हो रहा है तो हम बोलेंगे कि इवेपोरेशन हो रहा है। क्लियर? तो इवेपोरेशन से रिलेटेड आपने दो बातें याद रखनी है। उसमें से पहली बात ये थी कि इवेपोरेशन ना बॉइलिंग पॉइंट से नीचे के टेम्परेचर पे होती है, और दूसरी बात ये थी evaporation takes place at any temperature above zero degree Celsius. Zero degree Celsius के ऊपर का कोई भी टेम्परेचर होगा ना तो उस पर इवेपोरेशन हो जाएगी। अब इवेपोरेशन के अंदर भी ना टेम्परेचर के इंक्रीज होने से इवेपोरेशन की जो स्पीड है वो इंक्रीज होती है, क्योंकि लिक्विड को इवेपोरेट होने के लिए ना हीट एनर्जी चाहिए होती है। वो हीट एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा लिक्विड और गैस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब अगर सराउंडिंग्स का टेम्परेचर ज़्यादा होगा, ज़्यादा टेम्परेचर है तो इसका मतलब सराउंडिंग्स के अंदर ना ज़्यादा हीट एनर्जी है, तो बड़ी आसानी से इवेपोरेशन होगा, इवेपोरेशन की स्पीड इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट पार्ट में लिखा हुआ है कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेस। ये वाला पार्ट गलत है। टेम्परेचर के इंक्रीज होने से ना गैसेस कॉम्प्रेस नहीं होती बल्कि गैसेस एक्सपैंड होती हैं। अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे मतलब हीट एनर्जी सप्लाई कर रहे हो तो गैस कॉम्प्रेस नहीं होती बल्कि एक्सपैंड होने की कोशिश हो, कोशिश करती है। तो ए पार्ट तो फिर गलत हो गया इसकी वजह से, कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेस की वजह से। डिफ्यूजन और इवेपोरेशन तो ठीक था कि टेम्परेचर के इंक्रीज होने से डिफ्यूजन भी इंक्रीज होता है, इवेपोरेशन की स्पीड भी इंक्रीज होती है, लेकिन ये कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेस बिल्कुल नहीं होता। टेम्परेचर इंक्रीज करने से गैसेस कॉम्प्रेस नहीं बल्कि एक्सपैंड होती हैं। बी पार्ट पे आते हैं। बी पार्ट में पहले इवेपोरेशन है, वो तो ठीक है, इवेपोरेशन की स्पीड इंक्रीज होती है, लेकिन बी पार्ट में भी ये मेंशन किया हुआ है कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेस, तो इसकी वजह से बी पार्ट भी हमारा आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि टेम्परेचर को इंक्रीज करने से गैसेस कॉम्प्रेस नहीं बल्कि एक्सपैंड होती हैं। अच्छा, एक और नई चीज़ लिखी हुई है बी पार्ट में, सॉल्युबिलिटी। सॉल्युबिलिटी भी टेम्परेचर इंक्रीज होने से ना इंक्रीज होती है। अगर आपने किसी सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व करना है तो अगर टेम्परेचर बढ़ा दोगे ना तो ज़्यादा डिसॉल्व कर पाओगे, मतलब ज़्यादा क्वांटिटी में सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व कर पाओगे। तो टेम्परेचर इंक्रीज होने से सॉल्युबिलिटी भी इंक्रीज होती है। सॉलिड्स की लिक्विड्स में सॉल्युबिलिटी, उसकी बात की जा रही है, वो इंक्रीज होती है। लेकिन बी पार्ट भी हमारा आंसर नहीं है क्योंकि यहाँ पर भी कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेज आ गया। सी पार्ट पे आते हैं। सी पार्ट में है evaporation, diffusion, expansion of gases, ये वाला पार्ट एकदम सही है।
क्योंकि टेम्परेचर इंक्रीज होने से इवेपोरेशन की स्पीड भी इंक्रीज होती है, डिफ्यूजन की स्पीड भी इंक्रीज होती है। एक तरह के पार्टिकल्स दूसरी तरह के पार्टिकल्स में ज़्यादा हाई स्पीड पर मिक्स होने लग जाते हैं और टेम्परेचर के इंक्रीज होने से गैसेस एक्सपैंड करती हैं। तो ये तीनों की तीनों चीज़ें टेम्परेचर के इंक्रीज होने से इंक्रीज होती हैं। तो ऑप्शन सी है हमारा आंसर। एक बार ऑप्शन डी को भी देख लेते हैं। इवेपोरेशन इंक्रीज होता है, सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होता है, डिफ्यूजन इंक्रीज होता है, लेकिन यहाँ पर भी कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेस आ गया ना, इसकी वजह से ऑप्शन डी भी गलत है। ये कॉम्प्रेशन ऑफ गैसेस तीन जगह पे आ गया था। देखो यहाँ पर भी कॉम्प्रेशन है, यहाँ पर भी कॉम्प्रेशन है, यहाँ पर भी कॉम्प्रेशन है, इसकी वजह से ये ए, बी और डी ये तीनों ऑप्शंस गलत हो जाते हैं। जो ऑप्शन सी है वो हमारा आंसर है। अगर क्वेश्चन में रीजन देने के लिए पूछा जाए या अपनी स्टेटमेंट को या आंसर को जस्टिफाई करने के लिए बोला जाए तो आप फिर अपना आंसर ऐसे लिख सकते हो। एक एक करके सारी प्रोसेसेस के बारे में बता देंगे। सबसे पहले बात हो रही थी डिफ्यूजन के बारे में, तो with increasing temperature the rate of diffusion increases. Temperature के इंक्रीज करने की वजह से डिफ्यूजन की जो स्पीड है ना वो इंक्रीज हो जाती है। डिफ्यूजन का मतलब था एक तरह के पार्टिकल्स का दूसरी तरह के पार्टिकल्स के अंदर मिक्स हो जाना। तो अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे ना तो एक तरह के पार्टिकल्स दूसरी तरह के पार्टिकल्स के अंदर ज़्यादा हाई स्पीड पर मिक्स होते हैं, मतलब रेट ऑफ डिफ्यूजन इंक्रीज हो जाता है। सेकंड पॉइंट था इवेपोरेशन का। With increase in temperature the rate of evaporation increases. Temperature को इंक्रीज करने से ना इवेपोरेशन की जो स्पीड है वो भी इंक्रीज हो जाती है। Evaporation requires absorption of heat energy by liquid particles. देखो जो लिक्विड इवेपोरेट होने वाला है ना, उस लिक्विड के जो पार्टिकल्स होते हैं ना वो आसपास की सराउंडिंग्स में से हीट एनर्जी को ना एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उस हीट एनर्जी को ही यूज करके वो लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होते हैं। तो इसका मतलब इवेपोरेशन के लिए ना हीट एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। At higher temperatures more energy is available in the surroundings. देखो अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो इसका मतलब है कि सराउंडिंग्स के अंदर ना काफ़ी ज़्यादा हीट एनर्जी अवेलेबल है, और अगर सराउंडिंग्स में ज़्यादा एनर्जी अवेलेबल है तो लिक्विड के पार्टिकल्स और ज़्यादा आसानी से हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर पाएंगे और फिर ज़्यादा स्पीड पर इवेपोरेट होंगे, मतलब लिक्विड से गैस में कन्वर्ट होंगे। इवेपोरेशन का मतलब होता था लिक्विड के पार्टिकल्स का गैस के पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो जाना below boiling point, boiling point के नीचे।
और लिक्विड के पार्टिकल्स को गैस के पार्टिकल्स में कन्वर्ट होने के लिए हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करना पड़ता है। अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा, जब टेम्परेचर हाई होगा, तो इसका मतलब है कि सराउंडिंग्स में ना ज़्यादा हीट एनर्जी अवेलेबल है, और अगर सराउंडिंग्स में ज़्यादा हीट एनर्जी अवेलेबल है तो लिक्विड के पार्टिकल्स ज़्यादा आसानी से हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर पाएंगे। तभी इवेपोरेशन की स्पीड इंक्रीज हो जाती है टेम्परेचर के इंक्रीज होने से, क्योंकि सराउंडिंग्स में ज़्यादा हीट अवेलेबल होती है। अगले दो पार्ट्स के ऊपर आते हैं। अगले पार्ट्स हैं compression of gases and expansion of gases. इन दोनों को ना आप एक साथ ही एक्सप्लेन कर सकते हो। As temperature increases, the particles of a gas acquire more kinetic energy and start moving faster. देखो, जैसे ही हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे ना, तो उससे होगा ये, जो गैस के पार्टिकल्स हैं वो उनके पास ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी, और जब उनके पास ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी आ जाएगी तो वो ज़्यादा हाई स्पीड पर मूव करना स्टार्ट कर देंगे। गैस, जब आप टेम्परेचर को इंक्रीज करोगे ना, टेम्परेचर को इंक्रीज कैसे करोगे? आप हीट एनर्जी सप्लाई करोगे। तो जब आप गैस के पार्टिकल्स को हीट एनर्जी सप्लाई करोगे तो पार्टिकल्स एनर्जी एब्जॉर्ब कर लेंगे, और पार्टिकल्स क्योंकि मोशन में होते हैं तो उनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाएगी। मोशन में होने की वजह से पार्टिकल्स के अंदर जो एनर्जी होती है उसे बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी। और अगर उनकी काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज होगी तो वो पहले जितनी स्पीड पर मूव कर रहे थे अब उससे भी ज़्यादा हाई स्पीड पर मूव करना स्टार्ट कर देंगे। They move away from each other and it results in expansion of gases. ये जो गैस के पार्टिकल्स हैं, जब इनके पास ज़्यादा एनर्जी आ जाएगी ना, तो ये हाई स्पीड पर रैंडमली मूव कर रहे हैं। इतनी ज़्यादा हाई स्पीड पर जब ये लोग रैंडमली मूव करेंगे तो उसका रिजल्ट ये होगा कि ये एक दूसरे से ना दूर दूर जाते रहेंगे। They will start moving away from each other. और अगर ये एक दूसरे से दूर दूर जाएंगे तो उसकी वजह से जो गैसेज हैं ओवरऑल उसके अंदर एक्सपेंशन आएगा, गैसेज एक्सपैंड होंगी। देखो, टेम्परेचर को इंक्रीज करने से गैसेज एक्सपैंड होती हैं, इसको एक सिंपल से एक्सपेरिमेंट से प्रूव भी किया जा सकता है। इस वाले डायग्राम के थ्रू समझते हैं। देखो, ये हमारे पास ना एक कंटेनर है या एक चैम्बर है, उसके अंदर ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट मूवेबल है, मतलब ये ऊपर और नीचे की डायरेक्शन में ट्रैवल कर सकता है। इसे बोलते हैं पिस्टन। आप इसके ऊपर से प्रेशर अप्लाई करके इसको नीचे की तरफ भी मूव कर सकते हो, और यहाँ से हैंडल से पकड़ के अगर आप ऊपर खींचोगे तो इसे ऊपर की तरफ भी मूव कर सकते हो। मतलब ये मूवेबल होता है, अप एंड डाउनवर्ड मोशन हो सकता है इसके अंदर।
और चैम्बर के अंदर हमने यहाँ पे ना किसी गैस को फिल कर दिया है। ये जो डॉट्स है ना वो गैस के पार्टिकल्स को रिप्रेजेंट कर रही है। अब अगर आप इस चैम्बर को हीट सप्लाई करोगे, नीचे से हम हीट सप्लाई कर रहे हैं, तो हीट एनर्जी सप्लाई करने का मतलब है कि टेम्परेचर का इंक्रीज करना। तो जब हम हीट एनर्जी सप्लाई करेंगे ना, उससे टेम्परेचर इंक्रीज होगा। तो ये जो गैस के पार्टिकल्स हैं ये हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेंगे, इनके अंदर ज़्यादा एनर्जी आ जाएगी। ज़्यादा एनर्जी आने का मतलब है इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, ये ज़्यादा हाई स्पीड पर रैंडमली मूव करना स्टार्ट कर देंगे। और जब ये ज़्यादा हाई स्पीड पर मूव करेंगे ना, तो ये जो ऊपर वाला पिस्टन है ये जाके ऊपर वाले पिस्टन को हिट करेंगे, उसके ऊपर फोर्स अप्लाई करेंगे, जिसकी वजह से ये वाला पिस्टन थोड़ी देर के बाद अपवर्ड डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देगा। तो हमने हीट एनर्जी सप्लाई करी, उसकी वजह से रिजल्ट ये हो रहा है कि पिस्टन अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब गैसेस एक्सपैंड हो रही हैं। देखो यहाँ पे जगह बढ़ जाएगी ना, मतलब गैस का वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, गैस एक्सपैंड हो रही है। तो जब भी हीट एनर्जी को सप्लाई किया जाता है तो गैस एक्सपैंड होती है। वहीं पर अगर आप इसका उल्टा करोगे ना, हीट एनर्जी सप्लाई करने की बजाय अगर इसमें से हीट एनर्जी निकाल दोगे, इसको ठंडा करोगे, तो हम ऑब्जर्व करते हैं कि ये पिस्टन ऑटोमेटिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूव करना स्टार्ट कर देता है। मतलब अगर इसको ठंडा करेंगे ना तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, गैसेस कॉम्प्रेस हो जाती हैं। तो टेम्परेचर इंक्रीज करने से, हीट एनर्जी को सप्लाई करने की वजह से गैसेस एक्सपैंड होती हैं, और टेम्परेचर डिक्रीज करने की वजह से, ठंडा करने की वजह से गैसेस कॉम्प्रेस होती हैं। क्लियर हो गए दोनों पॉइंट्स आपको? अगर आप हीट एनर्जी सप्लाई करोगे, इसका मतलब आप टेम्परेचर इंक्रीज कर रहे हो। टेम्परेचर इंक्रीज करने का मतलब हीट एनर्जी सप्लाई करना। ऐसा करने से गैसेस एक्सपैंड होती हैं और उसका वॉल्यूम इंक्रीज होता है। ये जितने पोर्शन के अंदर गैस है ना, गैस इस पिस्टन को धक्का मारेगी, पिस्टन अपवर्ड डायरेक्शन में जाएगा, गैस एक्सपैंड होगी और इसका वॉल्यूम भी इंक्रीज होगा। तो on increasing temperature gases do not compress, they expand. यही पॉइंट था जो हमने समझना था कि अगर हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे ना तो उससे गैसेस कॉम्प्रेस नहीं होंगी, बल्कि वो तो एक्सपैंड होंगी। क्वेश्चन के अंदर जो नेक्स्ट फिनोमेनन लिखा हुआ था वो सॉल्युबिलिटी था। तो सॉल्युबिलिटी के बारे में अगर आपने सिर्फ एक ही सेंटेंस लिखना हो, मतलब एक ही जनरल स्टेटमेंट लिखनी हो, तो फिर तो आप ये वाला सेंटेंस लिखोगे, it increases with increase in temperature. अगर हम टेम्परेचर इंक्रीज करेंगे तो सॉल्युबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। अब ज़रा सॉल्युबिलिटी का मतलब क्या है यहाँ पे वो भी देख लेते हैं। सपोज आपके पास कंटेनर है, कंटेनर के अंदर लिक्विड है, लिक्विड के अंदर अगर आप किसी सॉलिड को डिसॉल्व कर रहे हो तो ये वाली स्टेटमेंट करेक्ट है।
अगर लिक्विड के अंदर आप किसी सॉलिड को डिसॉल्व कर रहे हो, जैसे सपोज आपके पास वाटर है और वाटर के अंदर अगर आप चीनी मिक्स कर रहे हो, शुगर को डिसॉल्व कर रहे हो, तो शुगर के जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, चीनी के जो छोटे-छोटे क्रिस्टल्स होते हैं, वो सॉलिड होते हैं ना, और पानी लिक्विड है, तो सॉलिड को अगर लिक्विड में डिसॉल्व किया जाए तब तो ये वाली स्टेटमेंट पूरी तरह से करेक्ट है कि टेम्परेचर इंक्रीज करने से सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होती है। गर्म पानी के अंदर ना आप ज़्यादा चीनी को डिसॉल्व कर पाओगे, और भी ज़्यादा पानी को गर्म कर दोगे तो और ज़्यादा चीनी को डिसॉल्व कर पाओगे। तो टेम्परेचर इंक्रीज होने से सॉल्युबिलिटी इंक्रीज होती है। लेकिन यहाँ पे ना अब अगर स्पेसिफिक पूछा जाए तो दो अलग-अलग बातें हैं। एक तो है सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व करना, जो हम अभी डिस्कस कर रहे थे कि चीनी को पानी में डिसॉल्व करना, और एक दूसरी बात अलग है कि गैसेस को लिक्विड में डिसॉल्व करना। अगर सॉलिड्स को लिक्विड में डिसॉल्व करने की बात हो रही है फिर तो ये वाला पॉइंट ठीक है, क्योंकि solubility of solid in liquid increases with increasing temperature. Temperature को बढ़ाओगे तो आप ज़्यादा सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व कर पाओगे। लेकिन गैसेस के अंदर ना उल्टा होता है। The solubility of gases in liquids decreases with increasing temperature. जो गैसेस होती है ना वो भी लिक्विड्स के अंदर डिसॉल्व हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल समुंदर के अंदर ना जो ओशियन वाटर होता है उसके अंदर भी ऑक्सीजन गैस प्रेजेंट होते हैं, उसके अंदर भी ऑक्सीजन गैस प्रेजेंट होती है, क्योंकि वाटर के अंदर जो एक्वेटिक प्लांट्स और एनिमल्स होते हैं उनको भी ऑक्सीजन चाहिए होती है और कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती है। तो वाटर के अंदर गैसेस भी मिक्स हो सकती हैं। और अगर आप टेम्परेचर इंक्रीज करोगे ना तो ज़्यादा नहीं बल्कि गैस की सॉल्युबिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। टेम्परेचर इंक्रीज करने से लिक्विड्स के अंदर गैसेस की जो क्वांटिटी है, जो डिसॉल्व्ड क्वांटिटी है, वो डिक्रीज होती है। उल्टा होता है दोनों के अंदर। टेम्परेचर को इंक्रीज करने से लिक्विड के अंदर अगर आपने सॉलिड को डिसॉल्व करना है तो आप और ज़्यादा सॉलिड डिसॉल्व कर पाओगे, लेकिन अगर आपने गैसेस को डिसॉल्व करना है तो टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करना। टेम्परेचर इंक्रीज किया तो गैसेस उसमें डिसॉल्व नहीं हो पाएंगी। इन दोनों पॉइंट्स का मैं रीज़न आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो, जब आप टेम्परेचर, पहले इस पॉइंट को देखते हैं कि सॉलिड को लिक्विड में डिसॉल्व कर रहे हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम शुगर को, चीनी को पानी के अंदर मिक्स कर रहे हैं। आपने ना हीट सप्लाई करी, हीट सप्लाई करने की वजह से आपने टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया। टेम्परेचर इंक्रीज करने की वजह से पार्टिकल्स, ये जो लिक्विड के पार्टिकल्स हैं वो एक दूसरे से थोड़ा सा दूर दूर हो जाएंगे, मतलब लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस इंक्रीज हो जाएगी, तो ज़्यादा सॉलिड्स बड़ी आसानी से उसके अंदर डिसॉल्व हो पाते हैं। तभी टेम्परेचर इंक्रीज करने से ना सॉलिड की सॉल्युबिलिटी इंक्रीज हो जाती है।
दोबारा से देखो, आपने हीट एनर्जी सप्लाई करी, टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में स्पेस भी बढ़ जाएगा। गर्म करेंगे ना तो लिक्विड के पार्टिकल्स एक दूसरे से थोड़ा दूर दूर हो जाएंगे, क्योंकि उनके बीच में अब स्पेस इंक्रीज हो गया है, तो सॉलिड के पार्टिकल्स वहां पे आकर डिसॉल्व हो सकते हैं। अब गैसेस का देखते हैं कि गैसेस के अंदर सॉल्युबिलिटी डिक्रीज क्यों होती, डिक्रीज क्यों होती है। अब आप इस कंटेनर के अंदर ना फिर से आप हीट एनर्जी सप्लाई कर रहे हो, हीट एनर्जी सप्लाई करने से टेम्परेचर इंक्रीज हो गया। टेम्परेचर के इंक्रीज होने की वजह से लिक्विड के पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर दूर जाएंगे। जैसे ही लिक्विड के पार्टिकल्स एक दूसरे से दूर दूर जाएंगे, जो इसके अंदर गैस के पार्टिकल्स हैं वो इसमें से निकल के एटमॉस्फेयर में मिक्स हो जाएंगे। लिक्विड के पार्टिकल्स जब एक दूसरे से दूर दूर जाएंगे तो गैस के पार्टिकल्स को वहां पे रोक के रखने के लिए कोई और चीज़ नहीं है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो जाती है। गैस के पार्टिकल्स फिर लिक्विड के पार्टिकल्स के बीच में से निकल जाते हैं। तभी टेम्परेचर को इंक्रीज करो ना तो गैसेस इसके बीच में से निकल जाती हैं, तभी सॉल्युबिलिटी डिक्रीज हो जाती है। तो कोई भी लिक्विड है उसके अंदर से अगर आप गैसेस को निकालना चाहते हो तो आप उसे गर्म करो, आप टेम्परेचर इंक्रीज करो तो उसके अंदर जितने भी डिजॉल्व गैस है ना वो सारी की सारी धीरे धीरे करके बाहर निकल जाएगी। चीनी अगर घोलनी है, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो ज़्यादा चीनी डिजॉल्व हो पाएगी, लेकिन टेम्परेचर बढ़ाओगे तो अगर कोई गैस है लिक्विड के अंदर तो वो गैस उसमें से बाहर निकल जाएगी। तो दोनों पॉइंट्स आपको क्लियर होने चाहिए। लेकिन अगर सिर्फ एक ही जनरल स्टेटमेंट आपने लिखनी हो तो फिर तो आप ये लिखोगे कि सॉल्युबिलिटी टेम्परेचर के इंक्रीज होने से इंक्रीज होती है, क्योंकि आमतौर पे ना सॉलिड्स को ही लिक्विड्स में मिक्स करने की बात की जा रही होती है। गैसेस को लिक्विड्स में मिक्स करने की अगर बात हो रही होगी ना तो स्पेसिफिकली क्वेश्चन में बताया गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Seema visited a natural gas compressing unit. Seema ने एक ऐसी जगह को विजिट किया जहां पे गैसेस को ना कंप्रेस किया जाता है। She found that gas can be liquefied under specific conditions of temperature and pressure. तो उस जगह को विजिट करने के बाद सीमा को ये पता चला कि जो गैसेस होती है ना उन्हें लिक्विफाई किया जा सकता है, मतलब गैसेस को लिक्विड में कन्वर्ट किया जा सकता है अगर हम टेम्परेचर और प्रेशर इन दोनों में चेंज करें तो। तो टेम्परेचर और प्रेशर इन दोनों को चेंज करके गैसेस को लिक्विड में कन्वर्ट किया जा सकता है, ये सीमा को वहां पे जाके पता चला। While sharing her experience with her friends she got confused. अब जब सीमा ने अपने दोस्तों को बताया ना इसके बारे में कि तुम्हें पता है कि गैसेस को लिक्विड में कन्वर्ट कर सकते हैं, तो बताते समय ना वो कंफ्यूज होगी कि टेम्परेचर को क्या, टेम्परेचर में क्या एडजस्टमेंट करनी चाहिए और प्रेशर में क्या एडजस्टमेंट करनी चाहिए, कि टेम्परेचर और प्रेशर को किस तरीके से चेंज किया जाए ताकि गैसेस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए।
Can you help her to identify the correct set of conditions. अब आगे ना हमें काफ़ी सारे ऑप्शंस दे रखे हैं और हमने बताना है कि कौन सा ऑप्शन ठीक है, मतलब कौन से ऑप्शन के अंदर ना एकदम सही कंडीशंस को लिखा हुआ है जिन कंडीशंस पे गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है। देखो इस क्वेश्चन का ना आंसर आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए कि गैस को अगर आपने लिक्विफाई करना है ना, गैस को अगर आपने लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो प्रेशर को इंक्रीज करना पड़ेगा, प्रेशर को इंक्रीज करना पड़ेगा और टेम्परेचर को डिक्रीज करना पड़ेगा। मतलब टेम्परेचर कम होना चाहिए, ठंडा करना है हमने, टेम्परेचर डिक्रीज करना है, टेम्परेचर कम करना है और प्रेशर इंक्रीज करना है, दबाव डालना है गैस के ऊपर। तो जब प्रेशर को इंक्रीज किया जाता है और टेम्परेचर को डिक्रीज किया जाता है, अगर ये दोनों चीज़ें हम एक साथ करेंगे तो ऐसा करने से ना गैस लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है। ये फर्स्ट टू पार्ट्स गलत है क्योंकि यहाँ पे लिखा होता है कि प्रेशर को रिड्यूस करना है, रिड्यूस थोड़ी करना है, प्रेशर को इंक्रीज करना है। इन दोनों में प्रेशर इंक्रीज लिखा हुआ था ना, लेकिन यहाँ पे टेम्परेचर हाई लिखा हुआ है तो इसलिए डी पार्ट भी गलत है, तो ऑप्शन सी है इसका आंसर। और ये वाली बात आपको वैसे डायरेक्टली भी याद होनी चाहिए कि अगर आपने गैस को लिक्विफाई करना है तो increase the pressure and decrease the temperature, ठंडा करना पड़ेगा और दबाव ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो ऑप्शन सी इज करेक्ट। अगर आपको क्वेश्चन के अंदर रीजन देने के लिए बोला जाता है या फिर जस्टिफाई करने के लिए बोला जाता है तो फिर आप अपना आंसर ऐसे लिखोगे, because of high pressure the particles of gas will come close to each other and spaces between them will reduce. देखो हम प्रेशर को इंक्रीज करते हैं ना, तो जब हम प्रेशर को हाई करेंगे, मतलब प्रेशर को इंक्रीज करेंगे, तो ऐसा करने से जो गैस के पार्टिकल्स हैं ना वो सब एक दूसरे के पास पास आ जाएंगे, they will come close to each other. और गैस के पार्टिकल्स अगर एक दूसरे के पास पास आ जाएंगे तो उनके बीच में जो स्पेसेस हैं वो रिड्यूस हो जाएंगे। और हमने पार्टिकल्स के बीच की जो स्पेस है ना उसे रिड्यूस ही करना है, क्योंकि जो लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में स्पेसेस कम होती हैं, गैस के पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस ज़्यादा हैं। हम गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो हमें गैस के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेसेस है ना उन्हें डिक्रीज करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो प्रेशर अप्लाई करने से यही होता है, जैसे जैसे हम प्रेशर इंक्रीज करते जाएंगे वैसे वैसे गैस के पार्टिकल्स एक दूसरे के और ज़्यादा पास आते जाएंगे, और अगर वो एक दूसरे के और ज़्यादा पास आएंगे तो उनके बीच में जो स्पेसेस हैं वो स्पेसेस रिड्यूस होते जाएंगे। अब सेकंड पॉइंट, टेम्परेचर भी तो कम करना होता है, तो due to low temperature the particles will lose their kinetic energy and their speed of motion will decrease. देखो हमें पता है ना कि जो गैस के पार्टिकल्स होते हैं उनके पास एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से वो हाई स्पीड पर ना रैंडम मोशन के अंदर होते हैं।
अब अगर पार्टिकल्स रैंडमली मूव करते रहेंगे तो फिर एक दूसरे के पास नहीं आ पाएंगे, इसलिए हम टेम्परेचर को ना डिक्रीज करते हैं। टेम्परेचर को जब डिक्रीज करेंगे, ठंडा करेंगे, तो पार्टिकल्स की एनर्जी लूज होनी स्टार्ट हो जाती है। पार्टिकल्स की जो काइनेटिक एनर्जी है ना वो कम होनी स्टार्ट हो जाती है। अगर गैस के पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी कम होती जाएगी तो जिस स्पीड पर वो मूव कर रहे हैं वो वाली स्पीड भी डिक्रीज होती जाएगी, मतलब उनका जो मोशन है ना, उनका मोशन कम हो जाएगा। हम टेम्परेचर लगातार कम करते जाएंगे, उनकी काइनेटिक एनर्जी भी लगातार कम होती जाएगी, जिससे उनका जो मोशन है, मोशन भी उनका कम होता जाएगा। मतलब अब वो ज़्यादा नहीं मूव कर रहे, अब वो कम मूव कर रहे हैं, तो मोशन उनका रिड्यूस होगा और स्पेसेस उनके बीच में रिड्यूस होंगी। तो ऐसा करने पे एक टाइम आएगा जब वो गैस लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसलिए प्रेशर इंक्रीज करने से स्पेसेस रिड्यूस होती हैं और टेम्परेचर को डिक्रीज करने से उनकी काइनेटिक एनर्जी खत्म होने स्टार्ट हो जाती है। तो स्पेसेस कम हो जाएंगी और काइनेटिक एनर्जी रिड्यूस हो जाएगी, तो वो लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट हो जाएंगी। तो इसलिए हाई प्रेशर और लो टेम्परेचर अगर रखें तो गैस को लिक्विड में कन्वर्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Fluids have a unique property of flowing. देखिए जो फ्लूइड्स होते हैं ना, उनके अंदर एक खास तरह की प्रॉपर्टी है कि वो फ्लो कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। Which of the following statement is correct in this respect. अब आगे ना हमें ऑप्शंस के अंदर काफ़ी सारे स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और हमने चेक करके बताना है कि उनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है। तो एक एक करके सारे स्टेटमेंट्स को ना एनालाइज करना स्टार्ट करते हैं। ए पार्ट में लिखा हुआ है only, only gases behave like fluids. देखो ये वाली बात तो गलत है, गैसेस तो फ्लूइड्स की कैटेगरी में आती ही हैं, लेकिन जो लिक्विड्स है ना वो भी फ्लूइड की कैटेगरी के अंदर आते हैं, क्योंकि गैसेस के पास भी फ्लो करने की एबिलिटी होती है और लिक्विड्स के पास भी फ्लो करने की एबिलिटी होती है। तो ए पार्ट तो गलत, गलत होगा, क्योंकि यहाँ पे बोल रहे हैं ओनली गैसेस, सिर्फ गैसेस ही फ्लूइड्स होती हैं, ये वाली बात गलत है। फ्लूइड्स के अंदर गैसेस तो आती ही हैं, साथ में लिक्विड्स भी आते हैं। बी पार्ट पे आते हैं, gases and solids both behave like fluids. ये बी पार्ट तो ज़्यादा ही गलत है, सॉलिड्स कब से फ्लूइड्स होने लग गए, तो ये वाला पार्ट गलत है। सी पार्ट पे आते हैं, gases and liquids both behave like fluids. ये वाला पार्ट सही है, क्योंकि फ्लूइड्स में ना गैसेस भी आते हैं और सारे लिक्विड्स भी आते हैं, क्योंकि गैसेस और लिक्विड्स दोनों के पास ही फ्लो करने की एबिलिटी होती है। और फोर्थ पार्ट में लिखा हुआ है ओनली लिक्विड्स आर फ्लूइड्स, ये वाला पार्ट भी गलत है, सिर्फ लिक्विड्स नहीं, लिक्विड्स के साथ साथ गैसेस भी फ्लूइड्स के अंदर आती हैं, तो इसका मतलब ऑप्शन सी इज करेक्ट।
तो आप अपने आंसर में लिखोगे ऑप्शन सी इज करेक्ट. और अगर रीजन देना हो तो फिर रीजन के अंदर आप ऐसे लिखोगे all gases and liquids have the ability to flow. सारे के सारे लिक्विड्स में और सारे के सारे गैसेस में फ्लो करने की एबिलिटी होती है, फ्लो करने की प्रॉपर्टी होती है। Therefore all gases and liquids are fluids. इसलिए सारे के सारे गैसेस और सारे के सारे लिक्विड्स को हम फ्लूइड्स बोलेंगे, मतलब फ्लूइड्स की कैटेगरी में डालेंगे। शेर की तरह पूरी ताकत से तैयारी करनी है एग्जाम की।
See you in the next video. All the best.